हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज मैं आपको इस वीडियो में स्लीव का ये वाला डिजाइन बनाना बताऊंगी और इस कुर्ती की कटिंग की और स्टीचिंग की मैंने अलग-अलग वीडियो अपलोड की हुई है चैनल पर जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी वहाँ पर जाके आप चैक कर सकते हैं तो अब मैं आपको स्लीव में डिजाइन बनाना बताऊंगी तो यहाँ पर हमने स्लीव की कटिंग करके इस तरह से स्लीव को रखा है देखिए और अगर आपने कटिंग की वीडियो नहीं देखिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं और यहाँ हम स्लीव की बॉटम पार्ट में इस तरह से double fold करके यहाँ पर सिलाई रख लेंगे तो यह देखिया हमने दोनों sleeves के bottom part में double fold करके यहाँ पर सिलाई रख ली है अब मैं आपको यहाँ पर पहले एक sleeves को ready करके दिखाऊंगी तो यह देखिये हमने यहाँ पर एक पट्टी ली हुई है और इसके length में आपको दिखाऊंगी कि कितनी ली है देखिये इसके length हमने यहाँ पर 15 इंच ली है देखिये और इसकी चौडाई हमने यहाँ पर 3 इंच ली है और अब देखिये यह हमारी पट्टी की राइट साइड है और यह हमारी रॉंग साइड है यह हमारे कपड़े की सीधी साइड है और अब हमें पट्टी को इस तरह से एक फोल्ड करना है देखिए यहाँ पे इस तरह से और एक फोल्ड हमें इस तरह से करना है त्योंकि हमें पट्टी का मिट वोल्टे वे इस पत्ती को रखना है देखिये में जाएं पर से हाफ इंच लगबख फोड्ड करते वे इस तरह से एक फोल्ड और करना है और इसके बीच में हमें अपने sleeves के mid point को मिलाते हुए यहाँ पे भी एक all pin लगा लेनी है यह देखिए हमने यहाँ पे all pin लगा ली है और अब हमें इसके बिल्कुल mid point में एक सिलाई लगानी है तो यह देखिए हमने यहाँ पे sleeves में नीचे से दो इंच लगबक छोड़ते हुए इसके mid point में पट्टी को रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगानी है यह देखिए इस तरह से यह देखिए हमने यहाँ पे इसमें सिलाई लगा ली है हमने sleeves का भी mid point लिया है और पट्टी का भी हमने mid point लेके यहाँ पे इसमें सिलाई लगा ली है देखिए और अब मैं हाँ पे स्लीव्स को पहले इस तरह से रखूंगी और देखे अब हमें हाँ पे साइट से एक फोल्ड इस तरह से करना है और उसके बाद एक फोल्ड और कर लेना है देखे इस तरह से और पूरा नीचे तक हमें इसी तरह से दो फोल्ड करके यहाँ पे इसे all pin से secure कर लेना है और इसी तरह से हम यहाँ दूसरी साइट में भी दो fold करके इसमें iron कर लेंगे और उसके बाद हमें यहाँ पे सिलाई रखनी है तो यहाँ पे देखिए हमने दो fold करके इसमें iron कर ली है यह देखिए हमने इसे दो बार fold किया है और इसमें हमने आयन कर लिए देखिए और अब हम यहां उपर से इसमें एक सिलाई लगाएंगे नीचे को और यहां नीचे तक हम इसमें इस तरह से सिलाई रख लेंगे और अब हम इसे हटा के दूसरी साइड भी इसी तरह से सिलाई रखेंगे तो देखिए हमने यहां दोनों साइट से इसमें एक सिलाई लगा ली है और एक सिलाई हमने यहां बिल्कुल मिड़ पॉइंट पे लगाई है यह देखिए और यहां दोनों साइट से हमारा यह नीचे से ओपन है देखिए और इसी तरह से यहाँ ऊपर साइट से भी यह हमारा दो साइड ओपन है देखें यहाँ पे और अब हम यहाँ पे इसमें डोरी को इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर की डोरी लिए हुई है देखिए तो अगर आप भी इस तरह की डोरी बनाना चाहते हैं तो मैंने इस पर एक वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी वहाँ पर जाके आप चेक कर सकते हैं तो देखे हमें यहाँ इस डोरी को स्लीव के बोटम पार्ट से इस तरह से इंसर्ट करना है यहाँ पर यह देखे इस तरह से यह देखे हमने यहाँ से अपनी डोरी को इंसर्ट कर लिया है और इस डोरी की लेंद आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं मैंने यहां पर स्लेव्स की लेंद्ध से 7 इंच एक्स्टर लिये हुआ है और अब हमें इस डोरे को यहां दूसरे वाले से इस तरह से डालना है यह रेखे तो हमारा यहां पर दूसरा वाला होल है यहां से हम इस तरह से डालेंगे तो यह देखे हमने यहां से डोरे को इंसर्ट कर लिया है और अब यह हमारे डिजाइन बनके बिल्कुल रेडी है और अब इस डोरे को इस तरह से खीचते हुए यहां पर नॉट लगा लेनी है तो यह देखे हमारी दोनों स्लीव्स बनके विल्कुल रेडी है यहां पर अब हम इसे इस तरह से एक फोल करेंगे यह देखे इस तरह से और जो हमारी फिटिंग का निशान है यहां पर एक सिलाय लगा लेंगे और इसे हम अपनी कुर्ती में अटैच कर लेंगे और यह देखिए हमने sleeves को कुर्ती में attach कर लिया है और इस कुर्ती की cutting और stitching की वीडियो का link description box में है आप जाके चेक कर सकते हैं तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please वीडियो को like and share करें और comment करके जरूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी